Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक है शेखावटी किसान आंदोलन और जनजातीय किसान आंदोलन। तो सबसे पहले हम शेखावटी किसान आंदोलन पढ़ेंगे, उसके बाद हम जनजातीय किसान आंदोलन पर आएँगे। तो देखिए, जयपुर रियासत का जो पश्चिमी भाग है, जिसे हम शेखावटी क्षेत्र के नाम से जानते हैं, यहाँ पर भी किसानों ने आंदोलन किया। जब पूरे राज्य में किसान आंदोलन कर रहे थे, उनमें जागृति आ चुकी थी और अपने हक के लिए वो लड़ रहे थे, तो वहीं पर जयपुर रियासत जो थी वहाँ पर भी ये आंदोलन हुआ। जयपुर में देखिए कछवाहा वंश का शासन था और इस वंश की जो शेखावत शाखा, इसने पश्चिमी भाग में क्या किया था, शासन किया था, तो इसीलिए इस क्षेत्र का क्या नाम पड़ा, शेखावटी। तो इसमें मुख्य रूप से दो ठिकाने आते थे, शेखावटी क्षेत्र में दो ठिकाने आते थे। एक तो आता था सीकर और दूसरा हम पढ़ेंगे पंचपाणी, जो झुंझुनू में आएगा और जिसमें पाँच जागीरें जो हैं मुख्यतः थी और जिनके नाम जो है आपको याद भी रखने होंगे। सबसे पहले हम सीकर ठिकाने को पढ़ेंगे कि यहाँ पर किस तरीके से आंदोलन किया गया। तो यहाँ पर क्या था कि ठाकुर कल्याण सिंह था, उसकी वजह से यहाँ पर आंदोलन होता है। तो ये क्या करता है, ये वही भू राजस्व जो है लोगों से अधिक लेता है, किसानों से, और अकाल के समय भी लगान में रियायत नहीं देता है। जबकि ये क्या कहता है कि इस बार जो है लगान की दर मैंने बढ़ा दी है, कोई बात नहीं, लेकिन अगले वर्ष इस लगान की दर को कम कर दिया जाएगा, ऐसा वो वादा करता है किसानों से, परंतु वह यह नहीं करता है, अपना वादा नहीं निभाता है। तो इसी वजह से किसान आंदोलन करते हैं। तो 1922 में ठाकुर कौन है, कल्याण सिंह है, सीकर का राव राजा बना। इसने लगान की दर 25% से 50% तक बढ़ा दी। ठीक है, तो यहाँ पर आंदोलन हुआ। अब देखिए कटराथल ये भी कहाँ है, सीकर में है, तो ये शेखावटी क्षेत्र में ही आती है। यहाँ पर जो है महिला सम्मेलन होता है, जहाँ पर सियोट के ठाकुर द्वारा जाट महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किए जाने पर विरोध में आंदोलन होता है। तो कटराथल में भी आंदोलन जो है वह होता है, लेकिन यहाँ पर आंदोलन कौन करता है, यहाँ पर महिलाओं द्वारा आंदोलन किया जाता है। यहाँ पर आंदोलन 25 अप्रैल 1934 में किया जाता है और किसके नेतृत्व में, यहाँ पर श्रीमती किशोरी देवी के नेतृत्व में आंदोलन किया जाता है। और यहाँ पर दस हजार जाट महिलाएँ जो हैं यहाँ पर भाग लेती हैं। साथ में कुछ नाम हैं दुर्गा देवी, फूला देवी और रमा देवी। तो क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा कि कटराथल में जो प्रथम महिला सम्मेलन वो कब हुआ, 25 अप्रैल 1934 को हुआ। किसने इसकी कमान संभाली, तो वह श्रीमती किशोरी देवी ने संभाली थी। और किसके अत्याचार की वजह से ये आंदोलन हुआ, तो वह सियोट के ठाकुर द्वारा। ठीक है, वहीं पर नोट में देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो आंदोलन चल रहा था शेखावटी में, तो वहाँ पर किसने साथ दिया था किसानों का? तो भरतपुर के जो ठाकुर देशराज थे, उन्होंने यहाँ पर किसानों का साथ दिया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो याद रखना है विशेष तौर पर कि जो शेखावटी क्षेत्र में किसान आंदोलन हुए, वहाँ पर साथ किसने दिया किसानों का? ठाकुर देशराज ने। अब देखिए, मैंने सीकर बताया कि एक ठिकाना था और दूसरा था शेखावटी क्षेत्र में पाँच प्रमुख ठिकाने थे जिन्हें हम पंचपाणे के नाम से जानते हैं। और यहाँ पर इन पाँचों के नाम आपको याद रखने हैं, नवलगढ़, बिसाऊ, ढूंढलोद, मलसीसर और मंडावा। एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आ सकता है पंचमाणे में कौन कौन से ठिकाने थे? नवलगढ़, बिसाऊ, ढूंढलोद, मलसीसर और मंडावा। तो ये सभी झुंझुनू जो वर्तमान में जिला है वहाँ पर आते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो हत्याकांड है, तो छोटे-छोटे यहाँ पर आप लोगों को लाइनें जो है वो याद रखनी है। जयसिंहपुरा किसान हत्याकांड, तो शेखावटी क्षेत्र में ही ये सभी जो कांड हैं होते हैं। 1934 में यहाँ पर होता है। ढूंढलोद के ठाकुर के भाई ईश्वरी सिंह ने जयसिंहपुरा में खेत जोत रहे किसानों पर गोलियाँ चलाई। तो 1934 ईस्वी में जयसिंहपुरा किसान हत्याकांड होता है और यह कौन करवाता है? ये ईश्वरी सिंह जो है वह करवाता है। किसान जोत रहे थे तो वहाँ पर किसानों पर गोलियाँ चलाई जाती हैं। इसी वजह से पूरे जयपुर में जयसिंहपुरा शहीद दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो बस ये इंपॉर्टेंट लाइन जो है केवल आप लोग इतना ही याद रखिएगा। देखिए यहाँ पर मैंने जो लाइनें हैं वो इसलिए इतनी कम लिखी हैं क्योंकि आपके एग्जाम में केवल यही पूछी जाने वाली हैं। और इतना भी मैं आपको बता दूँ कि यदि 50 क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो एक या दो क्वेश्चन यदि बाहर से वह हटके इतना डीप में जाकर पूछ लेता है तो उसके लिए भी कोई बात नहीं, ऐसा नहीं सोचा जाता है कि हमें इन 50 में से दो क्वेश्चन नहीं आए हैं। बाकी हमारी तैयारी जो है इसी तरीके से चलती है कि हम पूरा paper जो है वह कवर कर सकें। तो इसीलिए इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो यहाँ पर मैंने आप लोगों को लिखवाई है। ज़्यादा आप डीप में जाएँगे तो आप क्या करेंगे, आपको केवल एग्जाम क्रैक करना है, आपको किसी पर्टिकुलर ये टॉपिक पर पीएचडी नहीं करनी है, ठीक है। क्योंकि आपको भी पता है कि किसान आंदोलन से संबंधित जो है वो अलग-अलग बुक्स भी आती हैं और अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता है कि आप लोग इतना डीप में जाकर पढ़ो। केवल एग्जाम क्रैक करना यही आपका उद्देश्य होना चाहिए। अब देखिए क्या होता है कि जो जयपुर में यहाँ पर जयसिंहपुरा शहीद दिवस मनाया जाता है और यहाँ पर मुकदमा जो है चलाया जाता है ईश्वरी सिंह के ऊपर और उसे सजा होती है। जयपुर सरकार ने सीकर ठिकाने के अत्याचार को रोकने के लिए अंग्रेज डब्ल्यू टी वेब इसको नियुक्त किया। तो एक अंग्रेज अधिकारी डब्ल्यू टी वेब, इसका नाम याद रखना है, तो इसे नियुक्त किया। तो ये तो उसका भी बाप निकलता है। ये क्या करता है, वेब द्वारा खुड़ी गांव व कूदन गांव में व्यापक नरसंहार करवाया जाता है। तो आप लोगों को थोड़ा बहुत याद होगा कूदन हत्याकांड, तो वो यही है जहां पर यहाँ जो नरसंहार किसने करवाया, डब्ल्यू टी वेब ने करवाया। जबकि ये आया क्यों था, ये सीकर ठिकाने के अत्याचारों को रोकने के लिए आया था, लेकिन इसने क्या किया, इसने तो यहाँ पर नरसंहार करवाया। तो इस कूंदन गांव हत्याकांड जो हुआ है, इसकी गूंज जो है कहाँ, ब्रिटिश पार्लियामेंट तक भी पहुंची थी। कूंदन गांव हत्याकांड की चर्चा हाउस ऑफ कॉमन्स ब्रिटेन में भी हुई थी। तो शेखावटी क्षेत्र के अंतर्गत जो भी आंदोलन हुए वो हमने पढ़ लिए हैं, इनको आप लोग याद करिएगा, इनके जो फैक्ट हैं यही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अब देखिए नेक्स्ट है जनजातीय आंदोलन। सबसे पहले है रास्तापाल कांड। तो ये कहाँ हुआ, डूंगरपुर जिले में हुआ। यहाँ पर क्या होता है कि डूंगरपुर रियासत के राजा जो हैं वो नहीं चाहते थे कि इस राज्य में शिक्षा का प्रसार हो, क्योंकि जानते हैं कि जो शिक्षित होकर व्यक्ति जो है वो अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो जाता है। लेकिन नाना भाई खाट ने क्या किया कि आदिवासियों में जागृति लाने के लिए उन्होंने सोचा शिक्षा ही एक माध्यम है जिससे ये लोग जो हैं वो अपने अधिकारों को जान सके। तो इसके लिए इन्होंने पाठशाला जो है वह खोली, वहां पर शिक्षा जो है आदिवासियों को देना स्टार्ट भी कर दिया था। यहाँ तक कि इन्होंने अपना जो घर है वहां पर भी पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था। इन्होंने एक अध्यापक भी रखा था, ठीक है। लेकिन वही क्या होता है कि जो रियासत के जो राजा हैं वो अपने सैनिकों को बार-बार भेजते हैं कि विद्यालय बंद किया जाए, यहाँ पर कोई भी शिक्षा किसी प्रकार की जो शिक्षित व्यक्ति है वो यहाँ नहीं होना चाहिए। सैनिकों को भेजा जाता है, इनको बार-बार विद्यालय में बंद कर देते हैं। यहाँ पर एक विशेष नाम आएगा, इनकी एक शिष्या है छोटी सी 12 या 13 साल की कालीबाई, जिनका नाम महत्वपूर्ण है रास्तापाल कांड में, क्योंकि ये कालीबाई जो है वह अपने टीचर को बचाने के लिए अपनी जान गंवा देती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर नोट्स में हम पढ़ेंगे कि डूंगरपुर में नाना भाई खाट की सैनिकों द्वारा हत्या कर दी जाती है। नाना भाई खाट जी ही हैं जिन्होंने विद्यालय खोला था यहाँ रास्तापाल में। यहाँ सेंगाबाई खाट जो एक अध्यापक इन्होंने नियुक्त किया, लेकिन क्या हुआ इस सेंगाबाई खाट के साथ कि इनको जो राजा थे उनके सैनिकों द्वारा गाड़ी से बांध कर इनको घसीटा गया, ठीक है। और इसी बीच में इनकी शिष्या कालीबाई जो थी इसने इन्हें बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन सैनिकों ने कालीबाई जो है इनकी हत्या कर दी थी, गोलियों से इन्हें भून डाला था, ठीक है। तो ये थी इसकी कहानी जिसमें कालीबाई का अहम रोल है और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि कालीबाई जो है वो किस आंदोलन से संबंधित है, तो वह रास्तापाल कांड से संबंधित है। और उसके बाद गेव सागर झील के पास कालीबाई की प्रतिमा बनाई गई।
नेक्स्ट देखिए पूनावाड़ा कांड। तो यहाँ पर भी पूनावाड़ा कांड जो है मई 1947 का है, डूंगरपुर ज़िले का ही है और यहाँ पर भी इसी तरीके की घटना होती है। देखिए डूंगरपुर, बांसवाड़ा, यहाँ पर क्या है, जनजाति जो है वो रहती थी, यहाँ पर भील जो है वह अधिक रहते थे। तो बस यहाँ पर आप लोगों को यही याद रखना है कि पूनावाड़ा कहाँ है, डूंगरपुर में है और यहाँ पर किस भील को मारा गया था, मास्टर शिवराम भील को मारा गया था और ये कांड कब हुआ, मई उन्नीस को। नेक्स्ट देखिए डावड़ा कांड 13 मार्च 1947 को, यह भी 1947 को होता है। ये होता है नागौर में, डीडवाना परगना नागौर में होता है। डावड़ा गाँव में किसान सम्मेलन मथुरा दास माथुर जी मोतीलाल चौधरी के घर ठहरे। तो ये लोग आंदोलन करते हैं, ये किसान होते हैं। तो जहाँ पर मथुरा दास माथुर जी मोतीलाल चौधरी के घर में ठहरते हैं, जागीरदार द्वारा हमला किया जाता है, मोतीलाल के परिवार की यहाँ पर हत्या कर दी जाती है और डावड़ा कांड की सर्वत्र निंदा की गई थी। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपके बस इतना ही बनेगा, डावड़ा कांड जो है कब हुआ, 13 मार्च 1947 को हुआ। कहाँ पर? डीडवाना कहाँ है, नागौर में है। यहाँ पर नाम है जो मथुरा दास माथुर हैं, मोतीलाल चौधरी हैं। पूछा जा सकता है कि ये किस कांड से संबंधित हैं, तो ये डावड़ा कांड से संबंधित हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए मारवाड़ का तोल आंदोलन। तो ये कुछ छोटे-छोटे से आंदोलन हैं जिनको बस आपको ये याद रखना है। अभी तक तो इनमें केवल डेट ही पूछी गई है कि ये आंदोलन कब हुए थे। ठीक है, इतना डीप में जाकर अभी तक यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। तो मारवाड़ का जो तौल आंदोलन है कब हुआ, 1920 में हुआ, 1920 से 21 तक। 1920-21 में जोधपुर में, मारवाड़ के अंतर्गत है जोधपुर, यहाँ पर क्या हुआ कि 100 तोले के शेर को 80 तोले का शेर कर दिया गया। तो यहाँ हानि तो होगी, वही 100 तोले का जो शेर है उसे 80 तोले का शेर कर दिया, जिसका चांदमल सुराणा के नेतृत्व में सफलतापूर्वक विरोध किया गया। तो यहाँ नेतृत्व किसने किया ऐसा पूछा जा सकता है, या यहाँ पर विरोध जो है किसने किया था मारवाड़ के तोल आंदोलन में, तो वह चांदमल सुराणा ने किया था। ये आंदोलन कब होता है, 1920-21 में होता है। कहाँ पर होता है, जोधपुर में होता है। नेक्स्ट देखिए तसीमो कांड। तो इसका डेट क्या है, अप्रैल 1947। तसीमो कांड कब हुआ, अप्रैल 1947 को। और गाँव है, देखिए यहाँ पर तसीमो जो है वह धौलपुर में है। गाँव कौन सा है, तसीमो। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर जो है एक नीम के पेड़ के नीचे सार्वजनिक जो है वो सभा हो रही होती है और इस सभा के द्वारा जो है नीम के पेड़ पर तिरंगा फहराया जाता है। तो पुलिस जो है वहाँ पर पहुँचती है और तिरंगा जो है उतारने की कोशिश करती है। तो यहाँ पर जो कार्यकर्ता हैं छत्तर सिंह परमार और पंचम सिंह कुशवाहा, इनके द्वारा विरोध किया जाता है, गोलीबारी की होती है और इनको गोली मार दी जाती है। ठीक है, तो वहाँ पर जो भीड़ होती है वह जो नीम का पेड़ होता है उसको घेर लेती है।
पुलिस जो है उसको पता चल जाता है कि इतनी जो भीड़ है ये आकर हम हम पर हमला कर सकती है, तो उसी वजह से वहां से पुलिस जो है वह हार कर चली जाती है। तो इसी वजह से 11 अप्रैल को इन दोनों की जो शहादत की याद में तसीमों में एक मेला जो है वह भी लगता है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन जनजातियों का, और वो कौन सा है, संप आंदोलन या भगत आंदोलन, ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इतना जितना पढ़ाया है इतना आपको धीरे-धीरे करके रिवाइज करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.